हेलो दोस्तों, PowerQuery Tutorial के इस एपिसोड में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कैसे हम लोग multiple workbook से data को consolidate करेंगे और एक सिंगल वर्कशीट में हम इस data को रखेंगे। तो इसके लिए मेरे पास कुछ file है, उस file से हम सारे data को इकट्ठा करके हम एक सिंगल workbook में डालेंगे। तो इसके लिए मैं आपको file का स्ट्रक्चर दिखा रहा हूँ। इसके लिए मैं आपको अपने डेस्कटॉप पे लेके जा रहा हूँ। आप डेस्कटॉप पे देख सकते हैं मेरे पास एक यहाँ पे सेल्स data का फोल्डर है और इन फोल्डर में मेरे पास multiple file है और इन multiple file में से मेरे पास जो लास्ट का चार file आपको दिख रहा है ये सेल्स का data है। इन्हीं चार file में से हमें data को consolidate करना है और एक सिंगल file में डालना है। और दूसरा मेरे को काम करना है कि अगर इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा ऐड होता है file, एग्जाम्पल के लिए अभी है 2014, अगर मैं यहाँ पे 2015 का file डालूँ तो मुझे फिर से PowerQuery को लिखना नहीं पड़े, प्रोसेस को रिपीट नहीं करना पड़े। इसमें जो भी एक्स्ट्रा file हो इसके अलावा वो हमारे PowerQuery में उसको कंसीडर ना हो। तो चलिए इसे कैसे करते हैं। इसे करने के लिए सबसे पहले मैं एक excel workbook को ओपन कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं मैंने एक consolidate data करके मैंने एक workbook बना लिया है और इसके बाद मैं जा रहा हूँ data टैब में। Data टैब में जाने के बाद यहाँ पे जो आपको ऑप्शन दिखेगा गेट एंड ट्रांसफॉर्म सेक्शन में, यहाँ पे है गेट data का एक ऑप्शन, वहाँ पे जाकर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम लोग जाएंगे from file में। from file में से हम लोग जाएंगे from फोल्डर, क्योंकि इस बार हमें data जो है, हमारा data है वो एक फोल्डर में है और वहाँ पे multiple फाइल्स है, तो इसलिए इस बार हम from फोल्डर को चूज़ करेंगे। तो मैंने from फोल्डर को चूज़ किया तो यहाँ पे हमें वो पाथ प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो ये एक डायलॉग बॉक्स आया है, तो हमें उस डायलॉग बॉक्स में जाकर हमें उस फोल्डर का पाथ प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो मैं जा रहा हूँ डेस्कटॉप पे। डेस्कटॉप पे है मेरा वो फोल्डर, आप देख सकते हैं यहाँ पे सेल्स data का फोल्डर है। तो मैं जा रहा हूँ, सिलेक्ट किया मैंने सेल्स data, उसके बाद मैं ये ओपन बटन है मैं उस पर क्लिक करूँगा। ओपन बटन पे क्लिक करने से ही आप देखेंगे कि यहाँ पे एक नई डायलॉग बॉक्स आया है, जहाँ पे उस फोल्डर में जितने भी file है उन सारे file का इंफॉर्मेशन इसमें अवेलेबल है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ बाइनरी है, file का नाम क्या है, file का एक्सटेंशन क्या है और वगैरह वगैरह उस file का अदर डिटेल्स इसमें अवेलेबल है। तो अभी हमें यहाँ पे जाकर इसे combine नहीं करेंगे, ना लोड करेंगे। इस data पे हमें कुछ अप्लाई करना है filter. एग्जाम्पल के लिए हमें सिर्फ चार ही file लेने हैं, तो हम ये कुछ सारा अप्लाई करेंगे अपने PowerQuery में। तो इसके लिए हम यहाँ पे जो नीचे आपके पास जो ऑप्शन दिख रहा है चार में से, उसमें से मैं लूँगा ट्रांसफॉर्म data का। मैं ट्रांसफॉर्म data का जो बटन है उस पर मैं क्लिक कर रहा हूँ। इस पर क्लिक करने से क्या होगा, अभी मेरे पास PowerQuery Editor विंडो है, ये ओपन होगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो वहाँ पे मेरे को file का data दिखा था, जो file का इंफॉर्मेशन था, वो सारा यहाँ पे आ चुका है। अब यहीं पे हम जाकर क्या करेंगे, अपना वो filter वगैरह जो भी है वो अप्लाई करेंगे। तो आप देख सकते हैं इसमें अगर मैं जाऊँ तो ये बाइनरी क्या है, ये बाइनरी एक्चुअली किस टाइप का file है वो दिखाता है यहाँ पे। अगर मैं इस पे बाइनरी के बगल में मैं यहाँ पे क्लिक करूँ तो आप देखेंगे यहाँ पे ये दिख रहा है, ये एक्चुअली क्या है, इस बाइनरी में ये file जो है ये वहाँ पे अवेलेबल है और यहाँ पे है उस file का जो भी नाम है उसका दिया रहता है, यहाँ पे एक्सटेंशन है और बाकी का इंफॉर्मेशन इसमें है। तो सबसे पहले हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले हमें इन चार file को ही लेना है और बाकी file को यहाँ से हमें नहीं लेना है अपने PowerQuery में। तो इसके लिए हमें दो तरीका से इसको कर सकते हैं। पहला तरीका है कि हम यहाँ पे जाकर क्लिक करें filter में और मैं इसको एक एक करके जो जो file मेरे को लेना है उसको मैं सिलेक्ट कर दूँ। ऐसे भी हो सकता है, लेकिन इससे करने से प्रॉब्लम क्या है, हमें एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि मैंने जो बोला था कि इसमें कल होकर कुछ एक्स्ट्रा file भी ऐड हो सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए ईयर 2015 भी ऐड हो सकता है। तो अगर मैं ऐसे एक एक करके मैं सिलेक्शन करूँ तो उस टाइम पे ईयर 2015 file PowerQuery के थ्रू consolidate नहीं होगा, तो ये वैलिड नहीं है प्रोसेस। तो इसके लिए मैं सबसे पहले क्या करूँगा, सबसे पहले मैं एक्सटेंशन में जाकर, मेरे को पता है कि ये जितना भी file है उसका एक्सटेंशन है XLSX। तो मैं क्या करूँगा, मैं जाकर सबसे पहला filter यहाँ पे लगाऊंगा, नीचे से जाकर यहाँ से मैं इस पर क्लिक कर दिया XLSX, जो भी एक्सटेंशन file का नेम होगा यहाँ पे XLSX वो इसको कंसीडर करेगा। तो मेरा पहला filter अप्लाई हो चुका है। तो आप देखेंगे कि यहाँ से जो भी टेक्स्ट file था या फिर वर्ड file था या कोई जिप file था वो यहाँ से जा चुका है। लेकिन अभी भी यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। आप देख सकते हैं ये चार नीचे का file तो सही है, लेकिन इसके अलावा मेरे पास एक एक्स्ट्रा file आ गया है जो कि मेरे लिए रिलेवेंट नहीं है। तो इसे मैं कैसे हटाऊंगा, तो इसके लिए मैं यहाँ पे थोड़ा ट्रिक अप्लाई करने जा रहा हूँ। आप देख सकते हैं ये जो मेरा नीचे का जो चार file है, इन चारों file का जो नेम है ये थोड़ा सिमिलर है एक दूसरे से। क्या सिमिलरिटी है, file जो भी है वो स्टार्ट हो रहा है ईयर से, फिर एक हाइफन है, उसके बाद उसका ईयर है। तो इसमें अब मैं यही filter लगाने वाला हूँ। तो मैं जा रहा हूँ यहाँ पे filter पे क्लिक करने, उसके बाद मैं यहाँ पे दूंगा टेक्स्ट filter. टेक्स्ट filter में जाने के बाद यहाँ पे जो ऑप्शन आ रहा है कंटेंट्स, मैं उस पर क्लिक करूँगा। उस पर क्लिक करने से ही यहाँ पे जो filter का डायलॉग बॉक्स है वो ओपन हो चुका है। अब इसमें मैं डालने जा रहा हूँ कंटेंट्स। क्या कंटेंट्स होना चाहिए, ईयर। तो जब भी यहाँ पे हम डालेंगे तो ये इस पर थोड़ा ध्यान रहे कि ये केस सेंसिटिव है, तो जैसा आप डालेंगे वैसा ही वो लेगा। तो मैं कैप्स में वाई डाल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे है कैप्स में वाई ई ए आर और एक मैं हाइफन डाल रहा हूँ। उसके बाद क्या होगा टू जीरो, इसके बाद हो सकता है फिफ्टीन हो, सिक्सटीन हो, जो भी हो।
तो वो क्या करेगा, जितना भी इस नाम से शुरू होगा या कंटेंट्स होगा उसको ये कंसिडर करेगा। उसके बाद मैं जाकर यहाँ पे ओके बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। ओके बटन पे मैंने क्लिक कर दिया तो आप देख सकते हैं कि मेरा जो एक्स्ट्रा file यहाँ पे जो था वो यहाँ से भी filter आउट हो चुका है। तो मेरे पास अब ये एक्चुअल में file बचा है जिसको हमें consolidate करना है। मेरे पास अब क्या है, यहाँ पे कंटेंट है और इसके बाद नेम है, एक्सटेंशन वगैरह जो भी है। तो अभी हमें क्या करना है, हमें तो सिर्फ इस कॉलम से मतलब है, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं एक्चुअल जो excel का file है वो इस कॉलम में अवेलेबल है, तो मुझे बाकी का कॉलम नहीं चाहिए। तो उसके लिए क्या करेंगे हम, उसके लिए मैं इस कॉलम को सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद मैं राइट क्लिक कर रहा हूँ। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं रिमूव अदर कॉलम, इसके अलावा जितना भी कॉलम है उसको यहाँ से वो रिमूव करेगा। मैंने रिमूव कर दिया। एक चीज़ आप ध्यान देंगे कि जो जो मैंने यहाँ पे अप्लाई किया है filter, वो सारा आपका क्वेरी सेटिंग का जो ये बॉक्स है इसमें सारा स्टेप्स यहाँ पे आपको दिख रहा है। अब मेरे पास यहाँ पे सिर्फ मेरा जो चार excel file था उसके अंदर का जो data है वो यहाँ पे अवेलेबल है। इसके बाद हम क्या करेंगे, ये जो ऑप्शन दिख रहा है Combine फाइल्स का, मैं उस पे जाकर, इस पे जाकर मैं क्लिक करूँगा। इस पे क्लिक करने से क्या होगा, ये मेरा एक ये कॉम्बिनेशन का जो क्वेरी है वो ओपन होगा। तो ये देख सकते हैं एक Combine file का ये जो डायलॉग बॉक्स है वो आ चुका है। इसमें वो क्या पूछ रहा है, ये बोल रहा है कि एज ए सैंपल file उसे कुछ चाहिए देखने के लिए कि file के अंदर में है क्या। तो सैंपल file में वो एज ए कंसीडर कर रहा है कि उसके पास जो पहला file है उसको एज ए सैंपल file के हिसाब से वो कंसीडर करेगा। उसके बाद यहाँ पे है जो पहला file है उसमें sheet one है, तो sheet one को कंसीडर करना है। तो मैंने जैसे ही sheet one पे क्लिक किया तो आप देख सकते हैं उसके अंदर का जो भी data था वो एज ए प्रीव्यू आ रहा है। तो आप देख सकते हैं कि इसमें है क्या है, रो आईडी है, ऑर्डर डेट है, कस्टमर नेम है, सिटी है, प्रोडक्ट है, सेल्स क्वांटिटी एंड प्रॉफिट है। तो ऐसा ही data का स्ट्रक्चर अपने बाकी के तीन file में भी है। तो मैं इस पे करने के बाद मैं क्या कर रहा हूँ, मैं इसको ओके कर दे रहा हूँ। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये रिक्वेस्ट प्रोसेसिंग हो रहा है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरा ये data Combine हो चुका है। अब इसके बाद मैं क्या करूँगा, इसके बाद मैं जाकर यहाँ पे क्लोज एंड लोड बटन पे मैं क्लिक करूँगा। क्लोज एंड लोड बटन पे क्लिक करने के बाद ये क्या होगा, मेरा जो consolidate file है वहाँ पे ये data जाकर ये सारा consolidate हो चुका है। तो चलिए इसे देखते हैं कैसे हुआ है। अगर मैं इस पर ड्रॉप डाउन में जाऊँ तो आप देखेंगे कि मेरे पास जो भी file था 2014, 13, 12, 11 ये सारा यहाँ पे Combine हो चुका है और उसका जितना भी स्टेप्स वगैरह है वो हमारे इस क्वेरी एंड कनेक्शन में आ चुका है। टोटल यहाँ पे आपको data देखने को मिल रहा है triple nine four total row. तो ये तो मेरा पहला पार्ट हुआ। अब दूसरे पार्ट में हम लोग क्या करने वाले हैं, दूसरे पार्ट में करने वाले हैं कि अभी हम वहाँ पे जाकर एक एक्स्ट्रा file में डालूंगा 2015 का, और मैं सिर्फ यहाँ पे रिफ्रेश बटन क्लिक करूँगा। मैं जितना भी ये प्रोसेस मैंने यहाँ पे किया है वो सारा प्रोसेस को मैं फिर से अप्लाई नहीं करने वाला हूँ। चलिए इसे करते हैं। इसके लिए मैं अपने उस फोल्डर में जा रहा हूँ, सेल्स फोल्डर में। यहाँ पे जाकर मैं इसका एक डुप्लीकेट कॉपी बना ले रहा हूँ, control C and control V. मैं इसको रीनेम कर दे रहा हूँ 2015, और file का एक्सटेंशन मैं वहीं रहने दे रहा हूँ क्योंकि मैंने वहाँ पे एक filter लगा के रखा है एक्सेल file, और इसके अंदर का जो डेट है मैं उसको एक बार के लिए चेंज कर दे रहा हूँ क्योंकि इसमें है 2014 का डेट, तो इसको मैं रिप्लेस कर दे रहा हूँ। कंट्रोल सी करके कंट्रोल एच कंट्रोल वी, और मैं यहाँ पे डाल रहा हूँ 2015 करके रिप्लेस ऑल। तो ये मेरा 2015 का ये file रेडी है। मैं इसको एक बार क्लोज कर दे रहा हूँ। क्लोज करने के बाद आप इस पे ध्यान से देखेंगे मेरे पास अभी सिर्फ 2014 तक का data है, मतलब सिर्फ 4 साल का data है, 11, 12, 13 एंड 14। और यहाँ पे आप देखिए ये क्वेरीज एंड कनेक्शन विंडो में यहाँ पे मेरे पास ट्रिपल नाइन फोर data है। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, मैं जाकर इस पर कहीं भी क्लिक करके मैं रिफ्रेश बटन पे क्लिक कर रहा हूँ। आप यहाँ पे ध्यान देंगे ये भी बढ़ रहा है या नहीं। रिफ्रेश मैंने किया, ये data लोडिंग हो रहा है। इस बार देखिए data बढ़ के हो गया है 13313, और मैं जाकर यहाँ पे चेक कर रहा हूँ इसमें क्या हुआ है। तो इसमें आप देखेंगे ये बाय डिफॉल्ट अपने आप 2015 आ चुका है, मतलब 2015 का data ऐड हो चुका है। तो आप समझ गए होंगे कि ये PowerQuery कितने काम का है। मैंने एक बार सिर्फ ये प्रोसेस को मैंने फॉलो किया है, उसके बाद ये मैं डेली मेरे को ये फिर प्रोसेस को अप्लाई नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ हमें रिफ्रेश बटन क्लिक करना पड़ेगा। तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये video अच्छा लगा होगा। आज के video में इतना ही, फिर मिलते हैं अगले video में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।